ओके गाइस, तो आज की इस वीडियो tutotrial में हम लोग देखेंगे कि क्या होता है हमारे पास classes and object in C plus plus. मतलब कि हम पूरी तरह से पढ़ेंगे कि हमारे पास C++ के अंदर Classes एंड Objects होती क्या है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Classes की क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो Classes एंड Objects हैं ये हमारे पास ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming की एक इंपॉर्टेंट फीचर या फिर मेजर फीचर इसे हम कह सकते हैं। मतलब ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड programming में हमारे पास Classes एंड Objects से ही सब कुछ काम होते हैं। मतलब जैसे हमारे पास क्या है, दो तरह के डेटा टाइप्स होते हैं, है ना। एक होता है हमारे पास इनबिल्ट डेटा टाइप्स और दूसरे होते हैं हमारे पास यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स। जो इनबिल्ट डेटा टाइप्स होते हैं उनमें हमारे पास आए थे integer, character, float, double etcetera. वो क्या होते हैं हमारे पास, उन, वो पहले से ही प्री डिफाइंड होते हैं। और हमारे पास हमने सी programming लैंग्वेज पढ़े हैं, मैंने उसके भी कई ट्यूटोरियल्स अपने चैनल पे डाले हैं, अगर आपने नहीं देखे वो आप देख सकते हैं। उसमें मैंने आपको बताया कि हमारे पास अलग-अलग तरह के यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स भी होते हैं, जैसे स्ट्रक्चर्स, यूनियंस एटसेट्रा, ठीक है ना। उसी तरह आज हम बात करेंगे Classes की। तो पहले मैं आपको एक रियल वर्ल्ड एग्जांपल दूंगा Classes और Objects का, फिर मैं आपको programming के भी आपसे समझाऊंगा कि Classes होती क्या है। सपोज कीजिए कि आप क्या करते हैं, एक मार्केट में जाते हैं मोबाइल लेने, और जब आप मोबाइल की दुकान पे जाएंगे आप उसे कहेंगे कि हमें जी एक मोबाइल दिखा दीजिए, स्मार्टफोन दिखा दीजिए। वो आपके सामने क्या करेगा, 5 या 10 या 15 जितने भी आपके उसके पास मोबाइल फ़ोन्स के पास अवेलेबल हैं वो सभी मोबाइल फ़ोन्स आपको दिखा देगा। आप क्या करेंगे, उन मोबाइल फ़ोन्स को देखेंगे, आप उनमें से देखेंगे कि सभी में कुछ ना कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज़ हैं। सभी मोबाइल्स में कॉमन, अ, प्रॉपर्टीज़ या फंक्शंस होंगे। जैसे मान लीजिए कैमरा की अगर हम बात करें तो कैमरा सभी मोबाइल्स में प्रेजेंट होगा, जितने भी मोबाइल्स आपको वो शॉपकीपर दिखाएगा सब में वो, वो उस सब मोबाइल्स में वो कैमरा प्रेजेंट होगा। उसी तरह अगर आपको मैं बात करूं उसमें सॉन्ग्स चलने की फैसिलिटी, तो सभी मोबाइल्स में वो सॉन्ग चलने की फैसिलिटी भी पहले से प्रोवाइडेड होगी। उसी तरह अगर हम लास्ट में बात कर लेते हैं और कई चीज़ों की, जैसे कि गेम्स, गेम्स सब में चलेंगी। ये सब कॉमन फंक्शंस और आइटम्स, ये कॉमन फंक्शंस और आइटम्स सभी जो हैं वो सभी मोबाइल्स के अंदर प्रेजेंट होगी। ये कॉमन फंक्शंस और आइटम्स एटलीस्ट सभी मोबाइल्स में क्या होगी हमारे पास प्रेजेंट होगी in case of classes, in case of mobile phone, sorry अगर हम मोबाइल फ़ोन्स की बात करें तो ये हमारे पास जो कॉमन फंक्शंस और आइटम्स होती हैं, जो कॉमन फंक्शंस और प्रॉपर्टीज़ होती हैं, इन्हीं की कलेक्शन को हम क्या कह देते हैं, Classes का नाम दे देते हैं। अब अगर हम बात करें कैमरा की, कैमरा की बात कर ले, साउंड क्वालिटी की बात कर ले, वो सभी मोबाइल्स के अंदर प्रेजेंट होगा। सभी, मतलब हम कह सकते हैं कि सभी के अंदर एक कॉमन प्रॉपर्टी है वो, और कॉमन फंक्शंस प्रेजेंट है, उन्हीं की कलेक्शन को हम Classes का नाम दे देते हैं। और अगर हम बात करें Objects की इन अ रियल वर्ल्ड, तो जो इन अ रियल वर्ल्ड में इंप्लीमेंट करेगा, यानी कि Classes की जो भी हमारे पास, हमने कहा कि Classes जो है वो प्रॉपर्टी और मेंबर फंक्शंस की कलेक्शन है। Classes क्या है हमारे पास, कुछ प्रॉपर्टीज और मेंबर फंक्शंस की कलेक्शन है।
और ये प्रॉपर्टीज़ और मेंबर फंक्शंस की कलेक्शन को जो रियल वर्ल्ड में यूज़ करता है उसे हम ऑब्जेक्ट कह देते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम देखें तो इसमें मोबाइल फ़ोन जो है एक ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन क्या करेगा, इन्हीं Classes की प्रॉपर्टीज़ को क्या कर रहा है, यूज़ कर रहा है, इसलिए इसे हम ऑब्जेक्ट कह देंगे। यही हमारे पास in real world classes and objects होती हैं। Classes जो है वो सेम तरह की प्रॉपर्टीज़ और फंक्शन की कलेक्शन होती है। और दूसरी टाइप तरफ अगर हम बात करें Objects की, तो इन सेम तरह की प्रॉपर्टीज़ और फंक्शंस को यूज़ किया जा सकता है इन Objects के द्वारा। यही हमारे पास Classes एंड Objects हम कह देते हैं। अब हम बात करते हैं programming के अंदर इसकी। तो बेसिकली इतना आप याद रखिए, हमारे पास जो Classes होती हैं, Classes जो है वो एक यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप है। यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप क्या होते हैं, जो हमारे पास क्या होते हैं, मतलब यूज़र के द्वारा बनाए गए डेटा टाइप्स, उसे ही हम Class कह देते हैं। इसमें हम अपने अकॉर्डिंगली ही डेटा मेंबर्स, मेंबर फंक्शंस रख सकते हैं। यही हमारे पास Class है। Class की सिंपल सी डेफिनेशन यही है कि Class जो हमारे पास होता है वो क्या आता है, एक यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप होता है, ठीक है ना। और class is a user defined data type. Class की अगर हम बात करें तो ये सिंपली एक यूज़र डिफाइंड डेटा टाइप होगा जो अपने डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस को कलेक्टिवली कंटेन करता होगा। मतलब क्या है कि जो अपने डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शन को अपने अंदर रखेगा उसे हम कह देते हैं Classes। Classes हमारे पास क्या है, एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है जो अपने अंदर डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शन को कंटेन कर कर रखती है, उसे हम कह देते हैं Classes। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ, Classes हमारे पास क्या होगी, एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप होगी, ठीक है ना, जो अपने अंदर क्या करेगी, डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस को कंटेन कर कर रखेगी। तो यही हमारे पास बेसिकली क्या होती हैं, Classes होती हैं। या फिर हम ऐसा भी कह सकते हैं कि Classes हमारे पास डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस की एक कलेक्शन है, ठीक है ना। Classes क्या है हमारे पास, डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस की कलेक्शन जो है उसे हम Classes का नाम दे देते हैं। तो अगर जब भी हम बात करेंगे Class की, उसमें हम एक ही चीज़ पढ़ेंगे, data member plus member function. Classes जो हमारे पास है वो डेटा मेंबर और मेंबर फंक्शन की कलेक्शन होती है। दोनों का एडिशन, दोनों का, दोनों में कलेक्टिवली जो है Class के अंदर प्रेजेंट हो गए। जैसे अगर हम बात करें एग्जांपल्स की, एक Class हम मान लेते हैं रियल वर्ल्ड में मोबाइल, तो उसके अंदर सिमिलर प्रॉपर्टीज होगी सभी मोबाइल्स की एक्सेट्रा। जैसे हमारे पास कैमरा क्वालिटी आ जाएगी, कैमरा वीडियो गेमिंग आ जाएगी एक्सेट्रा। उसी तरह हम अलग अलग Classes ले सकते हैं। मतलब Class क्या है, डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस की कलेक्शन जो है उसे हम Class का नाम दे देते हैं। I think आपको ये चीज़ समझ आई होगी। अगर आपको ये चीज़ समझ आई है तो एक लाइक तो बनता है इस वीडियो को, प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और आपको बता दूं कि जितने भी ये नोट्स हैं ये आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड किया है, आप उस लिंक पर जाके उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको सारे के सारे जो नोट्स हैं वो मिल जाएंगे सिर्फ एक क्लिक करने से ही। और आपको जितने भी मैं Source कोड दूंगा वो भी मिल जाएंगे। तो आपको पता लग गया कि Class क्या होता है हमारे पास, यूजर डिफाइंड डेटा टाइप्स होते हैं, उसमें डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस प्रेजेंट होते हैं, ठीक है ना। दूसरी तरफ अगर हम बात करें किसकी बात करते हैं, Objects की। तो Objects क्या होते हैं, मैंने आपको बताया कि ऑब्जेक्ट क्या करता है, class के डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शन को यूज करता है, उसे हम Objects कहते हैं। मतलब Objects की हेल्प से ही हम किसी class के डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस को यूज कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैंने आपको एग्जाम्पल दी थी मोबाइल फ़ोन की, अगर मोबाइल फ़ोन में कैमरा क्वालिटी है या फिर वीडियो गेम है तो वो वीडियो गेम हम मोबाइल की हेल्प से ही खेल सकते हैं। उसी तरह जो हमारे पास class है, class के अंदर हमारे पास क्या है, डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस है। Class एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप है जो डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस को कंटेन करती है। तो बेसिकली अगर हम बात करें इसके ऑब्जेक्ट की, जिस भी class का कोई ऑब्जेक्ट होगा वो उस class के डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शन का यूज करेगा। तो यही हमारे पास क्या होता है, class एंड Objects होते हैं। Objects क्या करते हैं, class के डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस का यूज करते हैं, उनको एक्सेस प्रोवाइड, उनके द्वारा ही हम उसे एक्सेस कर सकते हैं। I hope कि आपको Classes एंड Objects के बारे में पता लग गया होगा। अब हम बात करते हैं हम कैसे class को <clears throat> क्रिएट करते हैं, कैसे हम class को डिफाइन करेंगे। तो सबसे पहले class डिफाइन करने के लिए हम class कीवर्ड लिखते हैं। Class कीवर्ड लिखने के बाद हम क्या करते हैं, अपना class का कोई भी नेम दे सकते हैं, वो जो कि एक कोई भी नेम हो सकता है, यूजर डिफाइंड नेम, आइडेंटिफायर, कुछ भी हो सकता है, मतलब इसकी जगह हम लिख सकते हैं। बस कीवर्ड नहीं होना चाहिए। जैसे कि आपको मैंने पहले ही बताया कि कोई भी कीवर्ड जो है वो एज ए आइडेंटिफायर हम किसी भी programming लैंग्वेज में यूज़ नहीं कर सकते। तो वही चीज़ यहाँ पे हमारे पास होगी। हम class कीवर्ड लिखने के, सॉरी, class कीवर्ड लिखने के बाद क्या है, class नेम देंगे, उसके बाद हम करली ब्रेसेस ऑन करेंगे और डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शंस जो है वो अपने class के अंदर लिखेंगे और फिर ऑब्जेक्ट बनाएंगे। ऑब्जेक्ट जो हम किसी मेन मेंबर फंक्शन में बनाएंगे, मेन फंक्शन में। तो देखिए जब हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो ऑब्जेक्ट कैसे बनाएंगे, सबसे पहले हम लिखेंगे class नेम, फिर लिखेंगे अपने ऑब्जेक्ट का नेम। ऑब्जेक्ट का नेम भी आप कुछ भी रख सकते हैं। और अब हम जिस भी डेटा मेंबर या मेंबर फंक्शन को एक्सेस करना चाहते हैं उसके उसे हम डॉट ऑपरेटर लगाकर एक्सेस कर सकते हैं। ये होता है हमारे पास Classes and Objects. I think कि आपको समझ आएगा। अब चलते हैं अपनी आईडीई के ऊपर, क्योंकि जब तक हम कोडिंग नहीं करेंगे तब तक आपको समझ नहीं आएगा। <clears throat> तो मैं यहाँ पे एक प्रोग्राम बनाता हूँ, इसका मैं लिखता हूँ Classes and Objects in C plus plus. एक सिंपल सा मैंने प्रोग्राम यहाँ पे बनाऊंगा, तो आप देख सकते हैं। मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहले मैंने हेडर फाइल लगा ली है और यहाँ पे मैं कोनियो डॉट एच लगाऊंगा, लास्ट हेडर फाइल। तो मैंने आपको बताया कि सिंटेक्स क्या है हमारे पास class बनाने का। सबसे पहले हम class कीवर्ड को लिखेंगे। Class कीवर्ड लिखने के बाद आप अपने class का कुछ भी नाम दे सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैं अपनी class बनाऊंगा, एक class कीवर्ड लिखूंगा C L A double S, और आपको ये कैपिटल लेटर्स में नहीं लिखना है, स्मॉल लेटर्स में लिखना है। वो class कीवर्ड लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, अपनी class का नेम दूंगा। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे class का नेम देता हूँ ए, और यहाँ पे करली ब्रेसेस ऑन कर लेता हूँ। अब आपको मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, यहाँ पे प्राइवेट और पब्लिक कमेंट डाल लेता हूँ। यहाँ पे मैं प्राइवेट और पब्लिक। अब प्राइवेट और पब्लिक क्या होता है, देखिए मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करता हूँ। प्राइवेट और पब्लिक डेटा मेंबर्स जो होते हैं, हम उससे डेटा मेंबर्स या मेंबर फंक्शंस उसे हम प्राइवेट भी रख सकते हैं और पब्लिक भी रख सकते हैं, ठीक है ना। अब प्राइवेट और पब्लिक होते हैं क्या हमारे पास, ये हमारे पास होते हैं access specifiers. These are the, मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे एक्सेस स्पेसिफायर्स। एक्सेस स्पेसिफायर्स क्या होते हैं मैं आपको समझाऊंगा। पहले मैं एक काम करता हूँ यहाँ पे, आप बस अब तक इस चीज़ को एब्जॉर्ब कीजिए, बाद में आपको मैं एक्सेस स्पेसिफायर्स के बारे में भी बताऊंगा। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक्सेस स्पेसिफायर को पब्लिक रखता हूँ। अब ये पब्लिक क्या है, प्राइवेट क्या है, मैं इसके बारे में आपको बाद में बताऊंगा। मैंने आपको कहा कि अब तक आप इस चीज़ को एब्जॉर्ब कीजिए जस्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने एक class बनाई है ए नाम की। मैं इस class में क्या कर रहा हूँ, मान लीजिए एक मेंबर फंक्शन रखना हूँ वॉइड डिस्प्ले नाम का, ठीक है। वॉइड डिस्प्ले नाम का मैंने मेंबर फंक्शन रखा, और आप चाहो तो इस मेंबर फंक्शन को inside the body of a class भी डिफाइन कर सकते हो और outside the body of a class भी। तो मैं इसे inside the body of class he define करूंगा पहले आपको डिस्प्ले करवाने के लिए। तो मैं यहाँ पे प्रिंट कराऊंगा, यहाँ पे मैं प्रिंट करवा दूंगा basically classes and objects in sorry C plus plus, और यहाँ पे एंड स्टेटमेंट जो कि लाइन चेंज करने के लिए होती है, न्यू लाइन के लिए। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे एक सिंपल सी class बनाई है, ठीक है ना। ये मेरा क्या है कि यूजर डिफाइंड डेटा टाइप यानी कि एक class है, और मैंने यहाँ पे एक class बनाई है ए नाम की, और इस class में मैंने डेटा मेंबर रखा है ये वाला, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, मेन फंक्शन पे चलता हूँ और अब मैं इस class का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करूंगा। तो मैंने उसका भी आपको सिंटेक्स बताया था, जब भी हमें किसी class का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना तो सबसे पहले हम लिखता होता है class नेम। तो मेरे पास class नेम ए है, मैं इस class का ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ, मान लीजिए ओ बी ए, ठीक है ना। ये मैंने क्या किया, यहाँ पे कमेंट डालकर लिख रहा हूँ मैं, object of class A is created here. यहाँ पे मैंने class ए का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है, और यहाँ से ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के बाद मैं क्या करूँगा, इस ऑब्जेक्ट के द्वारा ही मैं इस मेंबर फंक्शन को एक्सेस करूंगा। मैं लिखूंगा O B A dot display. तो यहाँ पे मैं गेट सी एच रिटर्न जीरो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या हुआ। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने क्या किया, एक class बनाई ए नाम की, उसका सिंटेक्स मैंने आपको बता दिया कि class कीवर्ड यूज करना है, उसके बाद आपको अपनी class का नेम लिखना है जो भी आप बना रहे हैं, उसके अंदर आपको डेटा मेंबर्स या मेंबर फंक्शंस को रखना है। अब ये पब्लिक या प्राइवेट क्या है, इसको थोड़ी देर के लिए आप क्या करिए, मतलब थोड़ी देर के लिए आप इसे साइलेंट पे रखिए, इसको आप मैं आपको बाद में समझाऊंगा। अब थोड़ी देर के लिए आपको इसे क्या करेंगे, साइलेंट पे रखेंगे। आप ध्यान देंगे इसको, सिर्फ ध्यान देंगे इसके ऊपर, इस स्टेटमेंट के ऊपर। मैंने एक मेंबर फंक्शन बनाया जी, हमारे पास क्या है, एक मेंबर फंक्शन है।
ठीक है, ये मेरे पास एक मेंबर फंक्शन है जो कि डिस्प्ले नाम का है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने क्या किया, इस Class का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, ए Class का। Class नेम लिखने के बाद मैंने ऑब्जेक्ट बनाया ओ बी ए, फिर मैंने इसी ऑब्जेक्ट के साथ क्या किया, इस Class के एक मेंबर फंक्शन को एक्सेस कर लिया। और मैंने कौन सा ऑपरेटर यूज किया, ध्यान दीजिएगा, डॉट ऑपरेटर। इससे मैं क्या कहता हूँ, मेंबर सिलेक्शन ऑपरेटर कहता हूँ, ठीक है ना। ये मेरे पास मेंबर सिलेक्शन ऑपरेटर है। मैंने जब भी मैंने किसी ऑब्जेक्ट, किसी Class के ऑब्जेक्ट द्वारा उसके मेंबर फंक्शन को एक्सेस करना है या फिर किसी डेटा मेंबर को एक्सेस करना है, तो मुझे डॉट ऑपरेटर का यूज करना पड़ेगा। तो ऑब्वियसली मैंने ये किया, मैं इस प्रोग्राम को जैसे कंपाइल करूंगा तो इसका मैं रख देता हूँ, इसका मैं नाम दे देता हूँ यहाँ पे ट्यूट वन डॉट सी पी पी। तो यहाँ पे मैं इसे सेव कर लूँगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे I think किसी भी तरह का एरर नहीं आएगा। ये थोड़ा टाइम ले रहा है फॉर एनी रीज़न। सो मैं सिर्फ रन करता हूँ, किसी भी तरह का कोई एरर नहीं आया। तो जैसे मैंने इस रन किया, आप देख सकते हैं classes and objects in C plus plus. तो ऑटोमेटिकली जो मेरी Class का जो है, मतलब मेरी Class का जो मैंने मेंबर फंक्शन बनाया डिस्प्ले, वो मैंने एक्सेस कर लिया इस Class के ऑब्जेक्ट द्वारा। तो आप देख सकते हैं कि कैसे हम Class के डेटा मेंबर्स या मेंबर फंक्शंस को एक्सेस कर सकते हैं। ये मैंने आपको बिल्कुल सिंपल प्रोग्राम बताया कैसे हम किसी Class के डेटा मेंबर और मेंबर फंक्शंस को एक्सेस कर सकते हैं using class and object, using objects. मैंने इस Class का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, फिर उस ऑब्जेक्ट के साथ डॉट ऑपरेटर यूज किया और उस डिस्प्ले मेंबर फंक्शन को मैंने क्या कर दिया, एक्सेस कर लिया। तो अब मैं आपको समझाऊंगा कि यहाँ पे पब्लिक क्यों लिखा है मैंने, यानी कि एक्सेस स्पेसिफायर क्यों लिखा है। मान लीजिए कि अगर मैंने यहाँ पे लिखा है प्राइवेट, थोड़ी देर के लिए मान लीजिए मैं यहाँ पे प्राइवेट लिखता हूँ। अब मैं जब इसे कंपाइल करूंगा तो आपके सामने एक एरर आ जाएगा। एरर क्या आएगा कि is private within the context. तो अब आपको समझ में आएगा कि प्राइवेट या पब्लिक क्या होता है। देखिए प्राइवेट और पब्लिक हमारे पास क्या होते हैं, एक्सेस स्पेसिफाइज होते हैं। अगर हमने किसी डेटा मेंबर्स को प्राइवेट रखा है, Class के अंदर यूज किए जाते हैं ये, बेसिकली इसको हम Class के अंदर यूज करते हैं डेटा मेंबर्स या मेंबर फंक्शन को एक्सेस प्रोवाइड करने के लिए। मान लीजिए कि हमने अगर अपने डेटा मेंबर्स या मेंबर फंक्शंस को प्राइवेटली रखा है तो वो सिर्फ क्या है, Class द्वारा ही यूज किए जा सकते हैं, इस Class के अंदर अंदर ही यूज किए जा सकते हैं। और अगर देखिए यहाँ पे मैंने मान लिया कि एक प्राइवेट डेटा मेंबर रखा है डिस्प्ले नाम का, तो जिस Class की बॉडी के अंदर ही यूज किया जा सकता है, Class के बाहर से इसे एक्सेस नहीं किया जा सकता। जैसे कि मैंने Class के बाहर से इसे एक्सेस करने की कोशिश की तो ये नहीं हो रहा एक्सेस, क्योंकि ये प्राइवेट है। और अगर मैं यहाँ पे कर देता हूँ पब्लिक, ये अगर मैं यहाँ पे पब्लिक कर लेता हूँ तो आप देख सकते हैं जब मैंने यहाँ पे पब्लिक कर दिया, अब ये पब्लिक प्रॉपर्टी है। पब्लिक का मतलब कोई भी इसे यूज़ कर सकता है। तो अब यहाँ मैंने पब्लिक कर दिया तो ये जो मेंबर फंक्शन है इस Class का पब्लिक प्रॉपर्टी है, इसे बाहर से भी यूज़ किया जा सकता है। तो ये बाहर से यूज़ किया जा सकता है। मैं इसे कंपाइल करूँगा तो फिर से कोई एरर नहीं आएगा, ठीक है ना। देख सकते हैं आप, किसी भी तरह कोई एरर नहीं आएगा। तो थोड़ा टाइम ले रही है तो वेट कर लेते हैं हम। ये देखिए किसी भी तरह का कोई एरर नहीं आया। बट अगर मैं यहाँ पे प्राइवेट कर लेता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये क्या हो रहा है, हमारे पास एक्सेस नहीं हो रहा। यहाँ पे हम क्या देख सकते हैं, यहाँ पे फिर एक चीज़ हमें सीखने को मिली जो private data members of the class can not be accessed by the outer class elements. कि प्राइवेट डेटा मेंबर्स जो हमारे पास Class के होंगे वो जो एक्सेस नहीं किए जा सकते outside the outside the class body. तो इसे एक्सेस करने के लिए हमें कोई ना कोई पब्लिक मेंबर फंक्शन बनाना ही पड़ेगा। एग्जाम्पल के तौर पे जहाँ पे मैं इसे पब्लिक कर दूं, या फिर मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे एक पब्लिक मेंबर फंक्शन बनाऊंगा, मान लीजिए वॉइड एक्सेस नाम का, तो, तो I think हाँ एक्सेस नाम का मेंबर फंक्शन बनाऊंगा और इसमें मैं क्या करूँगा, सिंपली कॉल कर लूँगा डिस्प्ले को। ओके, तो अब मैं अगर एक्सेस को एक्सेस को मैं क्या करूँगा, ऑब्जेक्ट के द्वारा कॉल करूँगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा प्रोग्राम कोई एरर शो नहीं करेगा। अब आपको थोड़ी सी कंफ्यूजन लग रही होगी ये चीज़, बट आपको समझाऊंगा, टेंशन मत लीजिए। तो आप देख रहे हैं ये कंपाइल हो रहा है मेरा, तो कंपाइलर होने के बाद कोई एरर नहीं आया, तो इसे मैं रन कर रहा हूँ। तो देखिए मेरा प्रोग्राम बिल्कुल सही तरह रन कर गया। अब मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए मैंने क्या किया, यहाँ पे इसे प्राइवेट मेंबर रखा है, तो प्राइवेट मेंबर्स मैंने आपको बता दिया, private members of the class can not be accessed by the outer class elements, यानी कि Class के बाहर हम इसे एक्सेस नहीं कर सकते। बट आप कहेंगे कि इसे आपने प्राइवेट रखा है तो फिर ये एक्सेस, ये कॉल कैसे हो गया, चल कैसे गया? तो private data members, private member function को मैंने एक्सेस किया है इनडायरेक्ट वे में। मैंने क्या किया, एक पब्लिक मेंबर फंक्शन बनाया एक्सेस नाम का, जो कि मेरा दूसरा मेंबर फंक्शन है। ये मेरा क्या है, ठीक है, ये मेरा पब्लिक मेंबर फंक्शन है जिसे मैंने यहाँ पे बनाया। आप देख सकते हैं ये एक पब्लिक मेंबर फंक्शन है। इसका use class, non class objects द्वारा, Class के Objects द्वारा आउटसाइड द Class बॉडी भी किया जा सकता है। मैंने इसके द्वारा इस एक्सेस मेंबर फंक्शन को एक्सेस किया क्योंकि ये एक पब्लिक प्रॉपर्टी है और पब्लिक प्रॉपर्टी एक्सेस की जा सकती है, तो मैंने इसे एक्सेस कर लिया और उसकी डेफिनेशन के अंदर मैंने प्राइवेट को कॉल किया, इसलिए हमारा private member function automatically work कर गया। इस तरीके से हमारे पास सारा होता है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा काफ़ी हद तक। तो अगर मान लीजिए मैं ऐसे भी क्या कर लेता हूँ, प्राइवेट कर लेता हूँ, तो अगर मैं ऐसे भी प्राइवेट करूँगा तो मेरा प्रोग्राम फिर से नहीं चलेगा।
ठीक है, अगर मैं इसे भी प्राइवेट करता हूँ तो मेरा प्रोग्राम फिर से नहीं चलेगा, बिकॉज ये भी मेरे पास क्या है, एक प्राइवेट डेटा मेंबर्स है, और प्राइवेट डेटा मेंबर्स जो हमारे पास होते हैं उसे हम नॉन class यानी कि class के बाहर, class की बॉडी के बाहर उसका यूज़ हम, उसे हम एक्सेस यूज़ नहीं कर सकते, इसलिए मुझे ये पब्लिक बनाना पड़ेगा। इससे हमें एक चीज़ सीखने को मिलती है कि प्राइवेट डेटा मेंबर्स जो होते हैं हमारे पास class के अंदर, उसे हम क्या कर सकते हैं, प्राइवेट डेटा मेंबर्स जो हैं उसे हम class के बाहर से एक्सेस नहीं कर सकते डायरेक्टली, पर पब्लिक को हम कर सकते हैं और पब्लिक की हेल्प से हम प्राइवेट को एक्सेस कर सकते हैं इनडायरेक्टली। तो आई थिंक कि आपको ये चीज़ समझ आई होगी। अगर आपको मैं दूसरी चीज़ बता देता हूँ, आप अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, एक डिस्प्ले नाम का मेंबर फंक्शन क्या किया, डिक्लेयर डिफाइन किया। तो मैं इसे outside the body of a class भी डिफाइन कर सकता हूँ। जैसे मैं अगर मैं यहाँ पे करूँगा, एक काम करता हूँ, पहले मैं इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेते हैं ताकि आपको मैं ये प्रोवाइड कर सकूँ। तो मैं इसका एक स्क्रीनशॉट लूँगा। ओके, तो मैं इसे सेव कर लेता हूँ। ओके, तो अब मैं एक काम करता हूँ, जैसे मैंने इस मेंबर फंक्शन को inside the body of a class define किया है, मैं इसे outside the body of a class भी डिफाइन कर सकता हूँ। तो वो कैसे करूँगा, सबसे पहले मैं इसे डिक्लेयर करूँगा यहाँ पे, और फिर यहाँ पे मैं क्या करूँगा, डिफाइन कर दूंगा बाहर। अब बाहर डिफाइन कैसे करना है, आई थिंक मुझे उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनानी होगी। अब के लिए आप सिर्फ इतना समझिए कि क्योंकि वीडियो वैसे बहुत लंबी हो चुकी है, या मैं प्रिंट करवा देता हूँ। जैसे अब मैंने यहाँ पे एक मेंबर फंक्शन ऑफ class को inside the body of a class define किया है, उसी तरह मैं इसे class के बाहर भी डिफाइन कर सकता हूँ। तो इसके ऊपर मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा जिसको, जिसको मैं कर सकता हूँ स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर की हेल्प से। तो इस वीडियो में आपको मैंने पूरी कोशिश की है समझाने की कि हमारे पास Classes एंड Objects क्या होती हैं, प्राइवेट डेटा मेंबर्स क्या होते हैं जो class के बाहर डायरेक्टली यूज़ नहीं की जा सकते, पब्लिक डेटा मेंबर्स या मेंबर फंक्शंस या डेटा आइटम्स कह सकते हैं हम इसे, जो हम class के बाहर डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया। तो और हम प्राइवेट डेटा मेंबर्स को एक्सेस कर सकते हैं outside the body of a class indirect way में, जो कि मैंने आपको करके बताया। तो आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो में समझ आया होगा कि Classes एंड Objects क्या होते हैं। मैंने बिल्कुल ही बेसिक तरीके से आपको समझाने की कोशिश की। और हाँ, आपको मैं बता दूं कि जितने भी मैंने आपको इसमें नोट्स, आपको मैंने कहा था कि आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगी, आप उस लिंक पे क्लिक कर कर नोट्स को ले सकते हैं। तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा ताकि मैं आगे भी ऐसी videos बनाता रहूं। और अगली वीडियो में हम लोग देखेंगे कि स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर क्या होता है, स्कोप रेजोल्यूशन ऑपरेटर का यूज़ करके कैसे हम किसी class के मेंबर फंक्शन को outside the class body define करते हैं। तो एक चीज़ और बता देता हूँ, हमारी class जहाँ से स्टार्ट हुई है और यहाँ पे एंड हुई है, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एंड ऑफ class स्पेसिफिकेशन।
तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी। तो मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।